आज बनाएंगे दो बूंद तेल में बना बहुत ही हेल्दी और Testy nasta जो बच्चों को खाना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आएगी तो मेरे वीडियो को छोटा सा लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में एक कप ले रही हूँ poha. अगर आपके पास पतला मोटा किसी भी क्वालिटी का poha है तो उस पोहे से आप इस नाश्ते को आराम से बना करके तैयार कर सकते हैं। अगर आप मोटा poha इस्तेमाल कर रहे हैं तो poha को धोते समय बस ध्यान रखिएगा कि poha को आप हल्का गुनगुना पानी से धोएं और पतला poha इस्तेमाल कर रहे हैं तो नॉर्मल पानी से poha को धो करके अच्छे तरीके से साफ़ कर ले। poha को हम अच्छे तरीके से इस तरीके से हाथों से रगड़ते हुए धो करके साफ़ करेंगे क्योंकि poha बहुत ज़्यादा गंदा होता है। poha को इस तरीके से हाथों से साफ़ करने के बाद अब इसे नलके के पास ले जा करके एक से दो पानी धो करके मैं साफ़ कर ली हूँ। poha अच्छे तरीके से साफ़ हो चुका है। देखिए poha को मैं अच्छे तरीके से धो ली हूँ, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है और इसमें हम एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। poha को अब इसी तरीके से छोड़ते दस मिनट के लिए ताकि poha अच्छे तरीके से फूल जाए। अब 10 मिनट हो चुका है। 10 मिनट के बाद मैं दिखा रही हूँ, देखिए poha अच्छे तरीके से फूल चुका है, बिल्कुल भी गीला नहीं है, एकदम खिला खिला poha जो है बन करके तैयार हुआ है। अब poha को सबसे पहले हाथों से इस तरीके से रगड़ते हुए poha को हम अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे ताकि poha का जो एक एक दाना है एकदम डो के फॉर्म में आ जाए। तो देखिए इस तरीके से हाथों से आप मसल लें या फिर पोटैटो मैशर से भी अच्छे तरीके से इसे मैश कर सकते हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो उबला हुआ आलू। सबसे पहले आलू को उबाल करके छिलके को हटा लें और आलू को ठंडा करने के बाद आलू को कद्दूकस करके इस्तेमाल करें। दो चम्मच डाल रही हूँ शिमला मिर्च, एक प्याज डाल रही हूँ बारीक कट करके, गाजर ऐड करेंगे कद्दूकस करके। आपको जो भी सब्जियाँ खाना पसंद है उन सारी सब्जियों का आप बारीक बारीक काट करके इस्तेमाल करें। हरी मिर्च डाल रही हूँ दो बारीक कट किया हुआ, सात से आठ लहसुन की कलियाँ डाल रही हूँ कद्दूकस करके। अगर आपको लहसुन खाना पसंद नहीं है तो लहसुन आप ना डालें। इसी के साथ डालेंगे आधा छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। अगर आपके पास कुटी हुई लाल मिर्च नहीं है तो लाल मिर्च का पाउडर इस्तेमाल करें। बच्चे जितना तीखा खाते हैं उसके हिसाब से तीखा बैलेंस करके ही इसमें लाल मिर्च या फिर कुटी हुई लाल मिर्च डालें। इसी के साथ डाल देंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच डाल रही हूँ भुना हुआ जीरा पाउडर। नाश्ते को चटपटा बनाने के लिए डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच चाट मसाला। आप चाहें तो अमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अब नाश्ते को बाइंडिंग देने के लिए मैं यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ दो चम्मच बेसन। आप चाहें तो इस स्टेज पे गेहूं का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बेसन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैदा भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर चावल का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको जो भी खाना पसंद है उन चीज़ों को बस आप दो चम्मच डाल दें। इसी के साथ नाश्ते को Testy बनाने के लिए ऐड कर रही हूँ दो चम्मच फ्रेश दही। अब सब कुछ हम डाल चुके हैं, बस हाथों की मदद से इन्हें अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए बस एक डो का फॉर्म में हम इसे ला करके तैयार कर लेंगे। इस नाश्ते को बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। आप इसे सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन दे सकते हैं, छोटी मोटी भूख लगे तो इस नाश्ते को ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगा। डो हमारा बन करके तैयार हो चुका है। अब चलिए नाश्ते को हम शेप देते हैं। नाश्ते को शेप देने के लिए सबसे आसान तरीका बता रही हूँ। एक इस तरीके का कटोरी ले ले जो आपके घर में आसानी तरीके से मिल जाए, उसमें थोड़ा सा आप तेल लगा ले। तेल लगाने से डो जो है बिल्कुल भी कटोरी में चिपकेगा नहीं और इस तरीके से दो चम्मच डो उठाते हुए हम इस कटोरी में डाल देंगे। कटोरी में डालने के बाद एक चम्मच ले ले और चम्मच की मदद से इसे अच्छे तरीके से दबाते हुए कटोरी की जितना साइज़ है ना, बस उसी साइज़ में हम इस नाश्ते को सेट करेंगे। लेकिन अच्छे तरीके से दबाएँ ताकि नाश्ता निकलने के बाद बिल्कुल भी टूटे नहीं। अगर थोड़ा सा कम लग रहा है तो थोड़ा सा डो और डाल लें और इस तरीके से चम्मच से इसे चारों तरफ इस तरीके से दबाते हुए हम इन्हें सेट कर लेंगे। बस नाश्ते को निकालने के लिए कटोरी को इस तरीके से हाथों में उल्टा करके थोड़ा सा आप टैप करेंगे तो नाश्ता बहुत ही आसानी तरीके से निकल जाएगा। अगर निकलते समय आपको परेशानी हो रही है तो एक बार चाकू इसके किनारों में घुमा दे, बहुत आसानी तरीके से नाश्ता जो है ना निकल जाएगा। नाश्ता को बनाने के बाद अब इसको क्रिस्पी बनाने के लिए मैं इसे कोट कर रही हूँ ब्रेड क्रम्ब से। मैं यहाँ पे मार्केट का ब्रेड क्रम्स इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास मार्केट का ब्रेड क्रम्स नहीं है तो आप ब्रेड स्लाइस को, दो ब्रेड स्लाइस को मिक्सर के जार में डाल करके ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। और बस इसे आप अच्छे तरीके से कोट करें चारों तरफ से ताकि नाश्ता हमारा क्रिस्पी बने, सभी को खाना बहुत पसंद हो। और बस इसी तरीके से करते हुए मैं एक और नाश्ता भी बना ली हूँ और सेम सेम तरीके से हम इसे ब्रेड क्रम्ब से कोट करके तैयार कर लेंगे। नाश्ता बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। आप इसे एक दिन पहले भी बना करके फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और कभी भी आपको खाने का मन हो तो फटाफट से इन्हें हम Shallow Frying कर सकते हैं। इसी तरीके से मैं यहाँ देखिए तीन नाश्ता बना चुकी हूँ। अब चलिए इन्हें हम सेक लेते हैं। इसे सेकने के लिए मैं यहाँ पैन का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो कढ़ाई में भी इस नाश्ते को सेक सकते हैं। सबसे पहले पैन में एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल डालने के बाद तेल को चारों तरफ अच्छे तरीके से फैला दें। ज़्यादा तेल में हम इस नाश्ता को बिल्कुल भी नहीं बनाएंगे। तेल को डालने के बाद इसके ऊपर हम डालेंगे सफ़ेद वाला तिल। सफ़ेद तिल डालने से एक तो नाश्ते का लुक बहुत अच्छा आता है और नाश्ता खाने में बहुत ज़्यादा क्रंची लगता है। तो अगर आपको सफ़ेद तिल खाना पसंद है तो ज़रूर डालें। सफ़ेद तिल डालने के बाद गैस का फ्लेम आप एकदम लो कर दें और लो फ्लेम पे एक एक करते हुए पैन में हम नाश्ते को डाल देंगे। एक बार में जितना नाश्ता पैन में आ जाए बस उतना ही डालें। और इस नाश्ते को बनाते समय आप एक बात का ध्यान रखिएगा कि गैस का फ्लेम एकदम लो होना चाहिए ताकि बेसन जो है अच्छे तरीके से पक जाए, बेसन का जो कच्चा फ्लेवर है वो इस नाश्ते में ना आए, इसलिए गैस का फ्लेम लो कर दे और सारी सब्जी अच्छे तरीके से पक जाए, बस इसीलिए नाश्ते को हम लो फ्लेम पे पकाएंगे। एक साइड नाश्ते को पकाने में आपको दो से तीन मिनट का समय लग जाएगा। तो गैस का फ्लेम लो करते हुए जैसे ही एक साइड से नाश्ता क्रिस्पी हो जाएगा बस इसके साइड को हम चेंज कर देंगे। एक साइड पकने के बाद बस उल्ट उलट पुलट करते हुए इन्हें हम दोनों तरफ से अच्छे तरीके से क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। बस इस नाश्ते को बनाने के लिए छोटे छोटे जो टिप है उसे आप ध्यान में रखिएगा ताकि ये नाश्ता बनाने में आपको कोई भी परेशानी ना हो। जैसे कि सब्जी को आप बारीक काट करके इस्तेमाल करें ताकि सब्जी फटाफट से पक जाए। गैस का फ्लेम लो करते हुए इस नाश्ते को बनाएं ताकि सब्जी का जो कच्चा फ्लेवर है वो वो ना आए और बेसन भी जो है ना अच्छे तरीके से पक जाए। और सेम तरीके से देखिए मैं यहाँ सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर ली हूँ। इसे आप टमाटो केचप के साथ सर्व करें। नाश्ता खाने में बहुत ज़्यादा Testy लगता है, ऊपर से क्रिस्पी होता है, अंदर से एकदम सॉफ्ट बन करके तैयार होता है। तो मेरी आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।